हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे लेसन फोर। इसमें हम पढ़ेंगे कि हम औपचारिक एवं अनौपचारिक रूप से किसी का अभिवादन कैसे करते हैं। पहले हम पढ़ेंगे अनौपचारिक रूप से कैसे अभिवादन किया जाता है। अनौपचारिक अभिवादन को Informal greeting भी कहते हैं। इसके अंदर हम हेलो और हाय का यूज़ करते हैं। अब ये अनौपचारिक रूप से हम किन लोगों से बात करते हैं? अपने घर पे जो लोग हैं उनसे, भाई, बहन, माता, पिता, जो हमारे दोस्त होते हैं हम उनसे भी अनौपचारिक रूप से बात करते हैं। अब अगर आपके दोस्त का नाम राज है तो आप उसको हेलो राज या हाय राज करके बुलाओगे। अब हम देखते हैं कि हम अनौपचारिक या Informal तरीके से अपने आप का परिचय कैसे देंगे। अब आप मान लो आपका नाम राहुल है, आप 11 साल के हो, आप दिल्ली में रहते हो और आप एक छात्र हो। तो अब आप इसको अपने आप की इंट्रोडक्शन कैसे देंगे? आप बोलोगे hello, my name is Rahul, I am 11 years old, I live in Delhi and I am a student. अब हम ये मानते हैं कि आपकी क्लास में एक नया बच्चा आया है जिसका नाम करण है। तो उसने आपको अपना नाम बताया कि hi, my name is Karan. तो आप उसको जवाब ये दोगे, hi, nice to meet you, my name is Raj. जब हम हाय या हेलो से किसी का अभिवादन करते हैं तो वो Informal greeting कहा जाता है। अब हम पढ़ेंगे formal यानी औपचारिक रूप से किसी का अभिवादन करना। औपचारिक रूप में या तो हम गुड मॉर्निंग या गुड इवनिंग या गुड नाइट से किसी का अभिवादन करते हैं। अब जैसे अगर सुबह हो रही होगी, 12 बजे के पहले का वक्त होगा, तो हम बोलेंगे गुड मॉर्निंग। 12 बजे के बाद शाम को हम इवनिंग कहते हैं। तो अगर हम किसी से शाम में मिल रहे हैं तो हम बोलेंगे गुड इवनिंग। अगर हम किसी से रात में मिल रहे हैं तो हम बोलेंगे गुड नाइट। अब जानते हैं कि हम फॉर्मली यानी औपचारिक रूप से किन लोगों का अभिवादन करते हैं। हमारे बॉस, हमारी टीचर यानी अध्यापिका, हमारी प्रधानाचार्य, हमारे प्रधानमंत्री, इन सबसे हम formal तरीके से बात करते हैं। जब हम अपनी अध्यापिका से बात करेंगे तो हम उनको कहेंगे गुड मॉर्निंग मैम। अगर हम अपनी प्रधानाचार्य से बात कर रहे हैं तो हम कहेंगे गुड मॉर्निंग प्रिंसिपल मैम। अगर हम अपने मालिक से बात कर रहे हैं तो हम कहेंगे गुड मॉर्निंग सर।
या फिर गुड मॉर्निंग मैडम। और अगर हम इन लोगों से शाम में मिले हैं तो हम इन सबको गुड मॉर्निंग की जगह गुड इवनिंग विश करेंगे। और अगर हम इन सबसे रात में मिल रहे हैं तो हम इनको गुड नाइट विश करेंगे।